नमस्कार। आज के इस वीडियो में कक्षा नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए निबंध लेखन टॉपिक पर चर्चा करेंगे कि कैसे और किस प्रारूप में हम लिखें कि हमको पूरे में पूरे आठ अंक दसवीं में आता है। अगर बारहवीं में रह गए मान लीजिए पाँच अंक, तो पाँच अंक आपको कैसे प्राप्त करना है। मुख्य रूप से मैं दसवीं के आधार पर इनको बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि आपको इस पैटर्न में लिखना है। और ये पैटर्न हमको 2018 में जो शिक्षक पेपर चेक करने गए थे इसी पैटर्न में उनको पेपर चेक करना था। इसके लिए आपको क्या करना था, जो आप प्रारूप लिखोगे जिसे हम रूपरेखा कहते हैं, अंग्रेजी में उसी को आउटलाइंस कहते हैं, इसमें एक नंबर देना था। प्रस्तावना या भूमिका जिसे हम इंट्रोडक्शन कहते हैं, जिसमें आपको एक नंबर देना था। विवरण जो डिटेल हम करेंगे अलग-अलग टॉपिक डालकर, उसमें आपको चार नंबर मिलना था। निष्कर्ष या उपसंहार जिसे कंक्लूजन कहते हैं, जिसमें आपको दो अंक मिलना था। कुल मिला के आठ अंक निबंध के रूप में कक्षा दसवीं में आपको मिलना था। अगर इसी पैटर्न में इसी तरीके से आप लिखोगे तो आपको पूरे में पूरे आठ अंक जरूर मिलेंगे। तो देखते हैं कि कैसे और किस प्रकार से आपको लिखना है। हमारे पास है यहाँ निबंध, जब हम लिखेंगे तो पैटर्न क्या है निबंध लिखने का, शब्द सीमा दिया रहता है 250 शब्दों में या 300 शब्दों में लिखिए, उसी के अनुरूप हमको लिखना है। मैं यहाँ पे एक उदाहरण लेके चल रहा हूँ। मान लीजिए हमारे पास कोरोना वायरस या जिसे हम कोविड नाइन्टीन कहते हैं, ये हमारे पास निबंध लिखने के लिए आया है। हमको पता है कि ये जो पहला एक अंक है वो रूपरेखा अर्थात प्रारूप में मिलेगा। प्रारूप में क्या लिखते हैं, जो जो चीज़ें हमको डील करना होता है। शुरुआत हम कहाँ से करते हैं, प्रस्तावना से। तो ये प्रस्तावना हम लिखेंगे तो इसमें हमको मिलेगा एक अंक। बीच में जो डिटेल करेंगे इसमें मिलेगा हमको चार अंक, और उपसंहार में मिलेगा कितने अंक, दो अंक। तो दो, चार, छः और एक सात। और ये जो यहाँ पे लिखा गया है ये चीज़, इसमें यदि आप लिखे लिखोगे तो इसी के लिए आपको एक अंक यानी कुल मिला के आठ अंक आपको प्राप्त होगा। यहाँ पे देखते हैं कि प्रस्तावना में क्या और कैसे लिखा जाता है। ये हमारा जो प्रस्तावना है, इस प्रस्तावना में क्या लिखा गया है, तो प्रस्तावना में लिखा जाता है क्या, जो निबंध दी जाती है उस निबंध का परिचय। अगर परिभाषा रहेगा तो परिभाषा, परिभाषा नहीं तो परिचय देकर उनका आशय स्पष्ट करना होता है प्रस्तावना में। उसके बाद अन्य टॉपिक डालकर, चूंकि चार अंकों में विवरण आपको देना होता है तो कम से कम चार टॉपिक डालकर आपको विवरण देते हुए आगे बढ़ना है। जैसे हम यहाँ पे दिए हैं कोरोना क्या है, एक टॉपिक, इनकी शुरुआत कैसे हुआ, दूसरा टॉपिक, ठीक है, ये हमारा दूसरा हुआ। तीसरा है इनके लक्षण, क्योंकि प्रस्तावना को काउंट नहीं कर रहा हूँ इसी कारण चार लिखा है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ तीन। उसके बाद चौथा है रोकथाम कैसे करना है, ये आपका चार टॉपिक। फिर आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास टीकाकरण पांच टॉपिक, क्योंकि चार लिखना था तो हम पांच लिखें तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और लास्ट में हमको लिखना होता है उपसंहार, और इसी उपसंहार में हमको दो अंक मिलता है, और जो डिटेल किए रहते हैं उसमें चार अंक। इस फॉर्मेट में अगर आप लिखोगे तो ज़रूर आपको बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पे जो कोरोना वायरस जो निबंध लिखा हूँ उसका यहाँ पे इंग्लिश में भी लिख दिया हूँ। अगर आपको ये इंग्लिश कन्वर्टेड अच्छे लगे तो आप लिख सकते हैं, आपके लिए बेनिफिट होगा। देख लेते हैं कम से कम ये हमारा क्या है, कोरोना वायरस अंग्रेजी में लिखा हुआ। इसी पैटर्न को यदि आप आगे बढ़ाकर लिखेंगे तो देख लो ये है आपका प्रारूप। ये शुरू वाला होगा इंट्रोडक्शन, उसके बाद इनकी शुरुआत कैसे हुई कोरोना वायरस का वो है। फिर आगे बढ़ोगे तो आपके पास आएगा सिम्टम्स, लक्षण, उसके बाद प्रिवेशन, प्रिविजन ऐसे बोलते हैं, उसके बाद है वैक्सीनेशन, टीकाकरण, फिर ये लास्ट में जो लिखा गया है वो क्या है, उपसंहार है, कंक्लूजन है। अगर अच्छा लगे तो इनका यूज़ कीजिए वीडियो देखने।